तो इसमें हमारा जो Assignment था वो ऐसा था कि हमें चार अलग अलग Assignment थे। अन्ना यूनिवर्सिटी वाला Assignment था, ट्रिप होबो वाला Assignment था, फिर जीमेल वाला था और क्यू ए फॉक्स वाला था। तो इसमें क्या किया है हमने Selenium में कि चार अलग अलग क्लासेस बनाई है। Selenium में अन्ना वाली अलग बनाई, जीमेल के लिए अलग, क्यू ए फॉक्स के लिए अलग और ट्रिप होबो के लिए अलग हमने क्लासेस बनाई है। सभी क्लासेस को मैं वन बाय वन एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ट्रिप अन्ना यूनिवर्सिटी का टारगेट था कि अन्ना यूनिवर्सिटी पे जाना है, डिपार्टमेंट की लिंक क्लिक करना है, फैकल्टी ऑफ सिविल इंजीनियरिंग पे जाना है, क्लिक करना है इंडियन ओशन इंस्टीट्यूट पे, पेज का टाइटल वेरीफाई करना है और रिसर्च थीम पे क्लिक करके फिर से कोस्ट पॉल्यूशन वाले पे जाना है और वहाँ पे भी टाइटल वेरीफाई करना है। तो उसके लिए हमने क्या किया है अपने Selenium में हमने क्या किया है उसके लिए हर एक के लिए मैंने कमेंट लिखा ही है यहाँ पे कि कैसे किया है। तो उसके लिए हमने पहले क्रोम ड्राइवर सेटअप किया है क्योंकि हमें क्रोम में करना था ऐसा बोला था, इसलिए हमने क्रोम में सेटअप किया है। ये क्रोम का सेटअप है, क्रोम ड्राइवर के लिए सेटअप है ये। और उसके बाद हमने ड्राइवर डॉट गेट करके आ, अन, आ, ये जो यूनिवर्सिटी का यूआरएल इस पर हमने ट्रेवर्स किया है, इस पे गए हैं। उसके बाद हमने क्या किया है कि ये डायरेक्टली एक्सेस नहीं हो रहा था, तो डायरेक्टली एक्सेस नहीं हो रहा था, वो डिपार्टमेंट की लिंक जो है डायरेक्टली एक्सेसिबल नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे ये जावा स्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर लगा के उसको एक्सेप्ट किया, क्योंकि वो इजीली एक्सेसिबल नहीं हो रहा था, इसलिए हमें ये एग्जीक्यूटर जावा स्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर लगा के हमने उस लिंक को क्लिक करवाया है। उसके बाद हमने मेन्यू ऑप्शन पे जाके डिपार्टमेंट के अंदर जाने के बाद हम जो है वो फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग के पेज पे, फैकल्टी ऑफ सिविल इंजीनियरिंग के पे क्लिक करके हम लोग होवर करते हैं। ये हमने होवर करवाया है, वो जो होवर करता है वहाँ पे उस होवर करवा के हमने क्लिक करवाया है ओशन मैनेजमेंट पे। और ओशन मैनेजमेंट पे क्लिक करवाने के बाद फिर हमने पेज टाइटल वेरीफाई करवाया है इसमें। और पेज टाइटल वेरीफाई करने के बाद हमने जो है आ, वापस से ओशन कोस्ट वाला जो कोस्ट पॉपुलेशन वाला उसको क्लिक करवाया इस कोड के थ्रू, राइट। तो ये वाला मैं अभी आपको उसमें दिखा देता हूँ, जो हमने साइट पे मैंने पब्लिश किया है उस पर दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो ये अन्ना वाला जो है, अन्ना यूनिवर्सिटी वाला जो है, इसमें हम जो है क्रोम ड्राइवर सेटअप का ये कोड है, या फिर डिपार्टमेंट की लिंक क्लिक करवाने का कोड है। ये डायरेक्टली हमने जावास्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर से क्लिक करवाई है। फिर वापस हमने civil engineering faculty of civil engineering पे होवर करवाया है और इंस्टीट्यूट ऑफ ओशन मैनेजमेंट पे क्लिक करवाया है और उस पेज पे जाके हमने टाइटल वेरीफाई करवाया है और वापस रिसर्च पे क्लिक करके कोस्टल पे क्लिक करवाया है। ये हमने इसमें करवाया है। और ये हमने ट्राई कैच इसलिए लगाया है क्योंकि ये स्टेल एलिमेंट का एरर दे रहा था, इसलिए हमने ट्राई कैच लगाया है यहाँ पे। ये स्टेल एलिमेंट का दे रहा था इसलिए हमने ट्राई कैच का ये लगाया है और हमने क्लिक करवाया है उस पर और पेज वेरीफाई करवाया है। ड्राइवर डॉट वेरीफाई करवाने के बाद बुलियन से हमने चेक करवाया है कि वो सही है कि नहीं है, ड्राइवर डॉट गेट से कंटेंट्स।
दूसरा Assignment था जीमेल का, जिसमें हमें जीमेल पे जाके जीमेल हाँ ये जीमेल पे जाना था, लिंक क्लिक करना था, गूगल पे जाना के जीमेल की लिंक क्लिक करना था, सेम विंडो में न्यू टैब में, और फिर लॉगिन करवाना था और वापस गूगल पे आके सर्च करवाना था। तो हमने वही करवाया है। हमने पहले क्रोम ड्राइवर सेटअप करवाया, हर बार क्रोम ड्राइवर सेटअप करवा के गूगल पे गए, विंडो को मैक्सिमाइज किया। उसके बाद हमने क्या किया कि ये, ये पहले एक की के लिए हमने एक स्ट्रिंग बनाई और उसके बाद स्ट्रिंग को ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट करके जीमेल पे क्लिक करवा के वो स्ट्रिंग हमने यहाँ भेज दी। ये जो ऊपर स्ट्रिंग बनाई थी ये हमने यहाँ भेज दी और इस स्ट्रिंग से हमें क्या मिलता है, हमें एक नई की, मतलब कंट्रोल टी करके जो हम नई टैब ओपन करते हैं उस टाइप का ये हमें यहाँ पे मिलता है ये, राइट। और अरे लिस्टिंग के थ्रू हैंडल करवाया विंडोज़ को, क्योंकि हमें एक ही विंडोज़ के अलग अलग टैब में जाना था, तो ये स्विच करके दूसरी टैब जो खुलती है जीमेल की उस पर जाता है और फिर वहाँ पे साइन इन क्लिक करके वापस ये Selenium वाली जो फर्स्ट विंडो है उस पर आता है और वहाँ पे इंटर करके सर्च करता है Selenium webdriver को। ठीक है, ये रन करके दिखाऊंगा मैं तो आपको जल्दी पता चल जाएगा इसमें। इसमें फिर तीसरा क्यू ए फॉक्स का Assignment था। क्यू ए फॉक्स वाले Assignment में भी हमें ऐसे ही करना था कि एक पेज पे जाना था, क्यू ए फॉक्स की साइट पे जाना था और वहाँ पे सारी लिंक्स ओपन करवाना था। तो हमने क्यू ए फॉक्स की साइट पे गए और क्रोम ड्राइवर पहले सेटअप किया, क्यू ए फॉक्स की साइट पे गए, सारे हमने लिंक्स पे क्लिक करवा लिया, one by one, one two three four five six seven, seven links पे क्लिक करवाया। फिर उन्होंने बोला था कि सेवन सिक्स फाइव फोर थ्री ऐसे करके आ, हमें क्लोज करनी है जो टैब्स हमने खोली है, तो वो हमने स्विच टू विंडो कर करके सारे क्लोज करवा लिया है और ये एक्स पाथ के थ्रू हमने क्लिक ओपन करवा लिया था और फिर सब क्लोज करवा लिया हर टैब को, राइट। ट्रिप होबो, अब ट्रिप होबो सबसे ट्रिकी यही था। इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा था कि हर चीज़ जो है फैंसी तरीके से बनी हुई है, इसलिए इसमें जावास्क्रिप्ट का यूज़ करना पड़ा और जगह जगह हमें टाइमिंग टाइम के लिए हमने इम्प्लिसिट वेट ना ही यूज़ किया है और ना ही थ्रेश थ्रेड व स्लीप यूज़ किया है, हमने एक्सप्लिसिट वेट यूज़ किया है। तो हमने पहले क्रोम ड्राइवर सेटअप किया, फिर ट्रिप होबो की साइट पे गए, वहाँ से हमने प्लान my trip पे क्लिक किया और ये इसके थ्रू हमने एलिमेंट को हमने वेट करवा के ढूंढा, वेट के एलिमेंट का वेट करता है अगले पेज पे जाने से पहले, अदरवाइज वो फेल हो जाता है। 20 सेकंड तक वेट किया, वेट करने के बाद हमें जो है वो टेक्स्ट मिलता है, उस टेक्स्ट बॉक्स मिलता है, उस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो है हमने पूरा टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो है हमने पूरा आ, अपना आ, वो ट्रिप का टेक्स्ट लिखवाया है कि क्या लिखना है। उसमें जो लिखा था कि यहाँ पे प्लान my vacation पे जाके ह्यूस्टन लिखवाना था टेक्सास में, उसको सिलेक्ट करवाया, फिर सिलेक्ट स्टार्ट एंड डेट ये सिलेक्ट करवाया, फिर स्टार्ट प्लानिंग करा, ये सब हमने उसमें करके दिया है कंप्लीट। तो ये कंप्लीट करके दिया है, सारा कोड उसका है। हर बार हमने एक्सपाथ से फाइंड करते गए एलिमेंट को, जो एलिमेंट नहीं मिला उसको web driver dot explicit wait का यूज़ करके हम पूरा यूज़ करते गए, एक्सप्लिसिट वेट का इस्तेमाल करके क्लिक करवाते गए, क्योंकि बहुत से एलिमेंट मिलते नहीं है, इसलिए जावास्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर से भी हमें एग्जीक्यूट करवाने पड़े वो सारे, राइट। और इस तरह से वेट लगा लगा के हमने हर स्टेप को कंप्लीट किया है। ये सारा कहीं सी एस एस सिलेक्टर से मिला तो सी एस एस सिलेक्टर से किया है, वेट लगाया है। अब इसमें ये सारे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आपने जावास्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर का यूज़ क्यों किया, क्योंकि उसमें हमें मिल नहीं रहा था, वो एलिमेंट इजीली अवेलेबल नहीं था, तो उसको जावा, क्योंकि जावास्क्रिप्ट पेज पे यूज़ की हुई थी, तो इसलिए हमें जावास्क्रिप्ट एग्जीक्यूटर लगा के हमें वो एलिमेंट ढूंढना पड़ा, इसीलिए हमने ऐसा किया। और कई बार हमें ज़्यादा वेट भी लगाना पड़ा, इसलिए हमने 50 सेकंड और ऐसा वेट भी यहाँ पे परफॉर्म किया है। अब ये सारी क्लासेस मैंने बना दी है, अब इनको मैं रन करके दिखाता हूँ। ये अन्ना वाली क्लास है, अन्ना वाली क्लास को मैं रन करता हूँ तो ये उस हर पेज पे जाके अन्ना वाले एप्लीकेशन को ओपन करेगा और जाके सारा इसमें परफॉर्म करेगा। ये अन्ना वाली साइट पे जाता है, फिर डिपार्टमेंट पे क्लिक करके फिर फैकल्टी में इंजीनियरिंग में जाता है, फिर यहाँ रिसर्च थीम पे क्लिक करके कोस्टल मैनेजमेंट पे आ जाता है। बस ये इसका इतना ही था, बट इसको करने में बहुत टाइम लगा हमें। ये देखिए ट्रू करवा देता है। ये दूसरा जीमेल का है। हम इसको वो पूछ सकते हैं कि सारे अलग अलग क्लासेस क्यों की, तो हम बता सकते हैं कि हमने अलग किए, लेकिन इनहेरिटेंस से हम सारा एक साथ भी कर सकते हैं, बट हमने अलग अलग इसलिए किए ताकि सेपरेट सेपरेट भी कोई रन कर सके। अब ये जीमेल वाला है, गूगल पे जाएगा, फिर जीमेल को लिंक क्लिक करेगा, ये Selenium, ये जीमेल पे क्लिक करके जीमेल पे जाता है और जीमेल पे जाने के बाद वापस ये Selenium पे आता है जल्दी और यहाँ पे Selenium सर्च करता है। तो ये सिर्फ बहुत जल्दी होती है, इसलिए इजीली हो जाता है ये और हमें दिखाई नहीं देता है, हम टाइम यूज़ कर सकते हैं इसमें। ये क्यू ए फॉक्स वाला है, क्यू ए फॉक्स वाले में सारी लिंक्स जाके ओपन करवाएगा वो, आप देख सकते हो सारी लिंक्स को पहले जाएगा और सात लिंक्स को ओपन करवाएगा हर टैब में, फिर हर एक टैब को सात छः पाँच ऐसे उल्टे डिसेंडिंग ऑर्डर में वो बंद करेगा हर टैब को। सारी लिंक्स क्लिक कर करके वो ओपन करवा रहा है। देख सकते हैं आप यहाँ पे one two three four five six seven eight open होगी, क्योंकि एक तो मेन है, बाकी सेवन लिंक्स ओपन करता है वो ये। अब तो हो गई, अब ये क्लोज करेगा धीरे धीरे, अब सारी ये धीरे धीरे क्लोज करेगा।
सबको क्लोज कर देता है। ये फाइनल हमारा टेस्ट केस कंप्लीट हो गया यहाँ पे। अब बचता है ट्रिप होबो का। अब ट्रिप होबो पे भी हमने ऐसा ही करवाया है, जाएगा वो ट्रिप होबो की साइट पे, सारा कोड रन करेगा step by step. Mouse over action का भी यूज़ किया है, mousehover भी जाके mousehover करता है, ट्रिप होबो पे जाता है, वो प्लान वेकेशन करता है, वेकेशन प्लान करता है अपना। वेकेशन प्लान करने के बाद नेक्स्ट करके ट्रिप सिलेक्ट करता है, सारे टाइमिंग्स ऐड कर सकता है उसमें। उसके बाद वो सोलो में क्या एज है उस पर जाता है, फिर वो एडिटेबल व्यू में जाके यहाँ पे प्लान सेव कर लेता है, राइट। ये बहुत ट्रिकी पार्ट था, इसमें कि जेएस का यूज़ बहुत हुआ था, इसलिए हमें जावास्क्रिप्ट सिलेक्टर और टाइमिंग का यूज़ करना पड़ा। तो ये चारों हमारे कंप्लीट हो गए हैं। इनको करने में बहुत टाइम लगा है क्योंकि इनमें जावास्क्रिप्ट का यूज़ था, इसलिए इजीली एलिमेंट मिले नहीं है, इसलिए आप बता सकते हैं, राइट। Thank you. और कोई क्वेरी हो तो मैं सॉल्व कर दूँगा। सारा कोड मैं यहाँ पे रखा हुआ है, मैं आपको लिंक सेंड कर दूँगा, सारा कोड यहाँ मिल जाएगा आपको, और मैं फाइल में भी सेंड कर सकता हूँ।